Hello friends, my name is Jitendra Chaudhary and welcome to all of you to Prepp IAS। दोस्तों आज फिर लेके आया हूँ मैं आपके लिए एक नई वीडियो में कुछ नए प्लेसेस जिसके बारे में हम थोड़ी सी जानकारी देखेंगे, क्योंकि ये पिछले कुछ काफ़ी टाइम से न्यूज़ में थे तो हमारे एग्जाम के पर्सपेक्टिव से भी इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। देखिए ऐसा नहीं है कि सारे के सारे प्लेसेस 2021 के में ही आए थे, ये 2020 के भी हैं और एक दो प्लेस बीच बीच में जो है जो लगता है मुझे कि ज़्यादा इंपॉर्टेंट है वो 2019 का भी मैं यहाँ पे ले रहा हूँ, बिकॉज हमें कई बार पता नहीं होता कि यूपीएससी के एग्जाम में कई बार वो, अ, थोड़े पीछे वाले क्वेश्चंस पूछ लेते हैं जो ज़्यादा इंपॉर्टेंस के होते हैं, तो उनको भी हम लोगों ने कवर किया है। तो चलिए बिना किसी डिले के आज की इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और एक चीज़ आपको और बता देता हूँ कि इस वीडियो के एंड में कुछ एमसीक्यूज़ हमने दिए हुए हैं जो इन वीडियो जो प्लेसेस हम लोग डिस्कस करेंगे उसके बेसिस पे ही हैं, और कुछ थोड़े से मैंने एक्स्ट्रा भी लिए हैं तो वो भी आप ज़रूर अटैम्प्ट करें। चलिए places in news आज के देखिए, एक तो वर्ल्ड मैप आपको पता होना चाहिए, फिजिकल वर्ल्ड मैप है। इस फिजिकल वर्ल्ड मैप में कौन कौन सी इंपॉर्टेंट चीज़ें कहाँ कहाँ पे हैं, यू शुड नो, ठीक है। देखिए तो मेरा कंसर्न यहाँ पे डेजर्ट से है, क्योंकि डेजर्ट से रिलेटेड मैं थोड़ा सा आपको इन्फॉर्मेशन दूंगा, ठीक है। वर्ल्ड के जो मेजर डेजर्ट्स हैं उसकी लोकेशन आपको पता होनी चाहिए, स्पेशली जो ट्रॉपिकल हॉट डेजर्ट्स हैं। कोल्ड डेजर्ट भी हैं, जैसे Antarctica is the world's largest cold desert, ठीक है, वो भी है। इंडिया में जो कोल्ड डेजर्ट है आप मुझे उसका नाम बताओगे, cold desert of India. India का जो हॉट डेजर्ट है everybody knows about that, that is Thar desert. This is your Arabian desert, right? This is your Sahara desert, this is Atacama desert, this is your America का जो सोनोरन कह सकते हो, that California desert, Sonoran desert, ठीक है, वो, वो सब यहाँ पे आता है। This is your Great Victoria desert, all this is your Namibia desert, this is your Kalahari desert. All of us know these deserts, right? India में जो कोल्ड डेजर्ट है you need to tell me the name of that desert. यहाँ पे जो कोल्ड डेजर्ट है आप उसका नाम भी मुझे बताओगे। ये जो चाइना और मंगोलिया के पास में पड़ता है, that is also cold desert, you need to tell me the name of that as well, ठीक है। चलिए थोड़ा इ-, इसको, इसको मैं आऊँगा थोड़ी देर में कि क्यों मैंने आपको ये क्यों बताया है, क्यों इंपॉर्टेंट है। थोड़ा सा आगे चलते हैं। Doomsday glacier. ग्लेशियर क्या होता है? ग्लेशियर इज अ मास और it's a large mass of frozen water और आइस, बहुत बड़ा होता है। तो डेफिनेटली ये आपको कहाँ कहाँ पे मिलेगा, या तो आपको किसी पोल्स पे मिलेगा, इधर नॉर्थ पोल और साउथ पोल, और इधर it will be found in the mountainous region जैसे एल्प्स और मे बी हिमालय, राइट। तो आपको पहली बात आपको लोकेशन पता चल गई कि कहाँ पे मिलेगा। Doomsday, it's a very fancy word. Doomsday का मतलब ये होता है कि जब इस पूरी दुनिया का अंत हो जाएगा, आखिरी दिन आएगा। Doomsday means when world will be destroyed, that day When earth will be completely destroyed. तो आप बोल रहे हो सर ये ऐसा कैसा ग्लेशियर है कि जो दुनिया को, को जो है डिस्ट्रॉय कर रहा है? It is called doomsday. इस ग्लेशियर की वजह से Doomsday आएगा किस सेंस में? देखो अर्थ पे जितने भी ओशियंस हैं दे हैव वाटर, राइट? और हमारी वर्ल्ड में जो बड़ी बड़ी सिटीज हैं वो कहाँ पे हैं? कोस्टल एरिया में ही हैं, राइट? अगर वर्ल्ड, अगर जो हमारे ओशियंस का वाटर लेवल राइज हो जाएगा तो क्या हो जाएगा? दे विल बी सबमर्ज्ड। और कितनी सारी पॉपुलेशन वर्ल्ड की 50% से ज़्यादा पॉपुलेशन कोस्टल एरिया में रहती है। तो जब ये वाटर लेवल बढ़ जाएगा तो वहाँ पे फ्लडिंग आएगा, राइट? तो ड्रिंकिंग वाटर की प्रॉब्लम हो जाएगी, सबमर्ज हो जाएगा, एग्रीकल्चर डिस्ट्रॉय हो जाएगी, तो अपने आप ही डिस्ट्रॉय हो गया ना। और जो ग्लेशियर होता है, एक ऐसा glacier, I am talking about a glacier, वो ग्लेशियर अगर मेल्ट हो गया तो वर्ल्ड का जो ओशन का जो वाटर है that will be higher than the previous one. और जब वो बढ़ जाएगा, when it will be increased, then flooding and all that thing will be there. अब जिस ग्लेशियर की मैं बात कर रहा हूं यह बहुत बड़ा ग्लेशियर है और ग्लोबल वार्मिंग की वजह से ये मेल्ट हो रहा है, ग्लोबल वार्मिंग की वजह से, ठीक है। और ये जो ग्लेशियर है ना, ये है आपके अंटार्कटिका कॉन्टिनेंट पे, देख लेते हैं एक बार, ये है आपका अंटार्कटिका कॉन्टिनेंट, ठीक है। यहाँ पे जो आप देख रहे हो, यहाँ पे ये जो ग्लेशियर आपको नजर आ रहा है, दिस ग्लेशियर, ठीक है, this is called Doomsday glacier. लेकिन ये इसका ऑफिशियल नाम नहीं है, ऑफिशियल नाम है इसका Thwaites glacier. This is the Thwaites glacier which is also called Doomsday glacier. Exam में आपके लिए एक बना बनाया क्वेश्चन है कि Doomsday glacier कौन से कॉन्टिनेंट पे लोकेटेड है, क्योंकि ये न्यूज में था। थ्वाइट्स ग्लेशियर जो है कौन से कॉन्टिनेंट पे सिचुएटेड है, ये आपसे वो सिंपल सिंपल सा क्वेश्चन पूछेगा। It is on Antarctica continent, ठीक है। अब इसको आप Doomsday क्यों कह रहे हो? क्योंकि ये कॉन्टिन्यूसली मेल्ट हो रहा है और बहुत ज़्यादा स्पीड से मेल्ट हो रहा है, ये भी इसकी प्रॉब्लम है। तो स्वीडन यूनिवर्सिटी ऑफ गोथेनबर्ग ने जो है रिसर्च किया, उसने ये पाया कि Doomsday glacier is melting very very fast. इसका ऑफिशियल नाम जो है दैट इज थ्वाइट्स ग्लेशियर, और ये 120 किलोमीटर चौड़ा, 120 किलोमीटर वाइड है at the broadest. It is very fast moving and melting very fast. अगर ये पिघल गया, अगर ये पिघल गया तो दुनिया के जो ओशंस हैं उनका जो लेवल है वो कम से कम आधा मीटर राइज हो जाएगा, और आधा मीटर काफ़ी है भैया।
It is enough. जो बड़ी बड़ी सिटीज़ है ना आपकी, न्यूयॉर्क है, बॉम्बे है, कोलकाता है, दुनिया भर की जो बड़ी बड़ी सिटीज़ हैं, ऑस्ट्रेलिया के अंदर आप जाके देख सकते हो, आधी से ज़्यादा तो सबमर्ज ही हो जाएंगी अगर ये पूरा मेल्ट हो गया। और जिस स्पीड से ये मेल्ट हो रहा है, ऐसा माना जा रहा है कि इसको 200 से लेके 900 इयर्स में it will be completely collapsed. और अगर फ्यूचर में हमने अगर क्लाइमेट चेंज का रेट जो है वो ज़्यादा इंक्रीज होता है तो ये 200 से 250 साल में भी कंप्लीटली सबमर्ज हो सकता है। अब आप ये बोलोगे सर 200-250 साल तो बहुत होते हैं, जाके तब देखेंगे। अरे ये अभी भी मेल्ट हो रहा है, तो धीरे धीरे ओशन का वाटर का लेवल जो है वो राइज हो रहा है, ठीक है। So it was in news, that is why we should know that. But देखिए ये है आपका ग्लेशियर जो लगातार यहाँ से मेल्ट होकर टूट के जो है वो पानी के अंदर गिर रहा है। अब ये दूर से सैटेलाइट से फोटो ली गई है इसलिए हमें थोड़ा छोटा नजर आ रहा है, बट एक्चुअली में ये बहुत बड़ा है। अब ये है आपका अंटार्कटिक ओशन, ये है आपका नाउ अंटार्कटिका जो कॉन्टिनेंट है वो किसी भी कंट्री का नहीं है। Antarctica, Antarctica continent is for all, it is owned by the world, owned by the humanity. तो यहाँ पे कोई भी कंट्री अपना क्लेम नहीं कर सकती, लेकिन यहाँ पे दूसरी कंट्रीज अपने रिसर्च स्टेशन जो है स्टैब्लिश कर सकती हैं। देखिए ये इंडिया का रिसर्च स्टेशन है मैत्री। तो एक और Prelims के लिए आपका क्वेश्चन हो गया। मैत्री जो है इंडिया का सेकंड रिसर्च स्टेशन है ऑन अंटार्कटिका, क्योंकि इंडिया का जो पहला रिसर्च स्टेशन था ना वो ज़्यादा स्नोफॉल और आइस की वजह से जो है यहाँ पे, जहाँ पे जो है वो डिस्ट्रॉय हो गया था, वो दब गया था उसके नीचे, तो इसलिए इंडिया ने सेकंड भेजा। आपके लिए क्या क्वेश्चन है, इंडिया का फर्स्ट बताना है आपने। इंडिया का first mission research station on Antarctica, second तो मैत्री है। इसके पास में ही आप देख सकते हो ये 4-5 किलोमीटर के अंदर अंदर में जो है रशिया वाला भी है। हर कंट्री ने देखी, ये जापान का आप देख सकते हो, रशिया का, ऑस्ट्रेलिया का, ये यहाँ पे यूके का है। हर कंट्री ने जो है अपने अपने स्टेशन यहाँ पे सेटअप कर रखे हैं और ये परमानेंट स्टेशन है, ऐसा नहीं है कि आज चले गए 15 दिन के बाद वापस आ गए, परमानेंट है, ठीक है। तो इंडिया का फर्स्ट आपने बताना है। उसके अलावा इस जो मैप में दूसरी चीज़ें देखने लायक है हमारे लिए वो क्या है, कुछ और थोड़ी बहुत हम यहाँ पे फिजिकल जानकारी इसकी ले लेते हैं, ठीक है। देखिए ये है एल्सवर्थ लैंड, ठीक है, ये है आपका रोनी आइस शेल्फ, जो एक बार सीडीएस के एग्जाम में पूछी जा चुकी है। सीडीएस का एग्जाम भी यूपीएससी ही कंडक्ट कराता है, है ना, तो इंपॉर्टेंट है ये रोजी आइस शील्ड। ये है Queen Maud Land, Queen Maud Land, ठीक है। तो ये थोड़ी थोड़ी सी चीजें यू शुड नो। यहाँ पे आ गए रोस सी, रोस आइलैंड कहाँ पे है? वो आपका इंडिया में है, अंडमान एंड निकोबार में रोस आइलैंड है। रोस आइलैंड का रिसेंटली हम लोगों ने नाम चेंज किया था, है ना, वो नाम आप मुझे बताओगे कमेंट सेक्शन में, क्योंकि परसों वाली वीडियो में वो करवा चुका हूं आपको। And Ross Island is the smallest island of Andaman and Nicobar, ठीक है। तो वो नाम आप मुझे बताओगे कि रोस आइलैंड, ये है रोस सी, ठीक है, बस थोड़ी सी। और यहाँ पे आप देख सकते हो ये आपका साउथ पोल है, दिस इज साउथ पोल। और यहाँ पे कहीं जाके आपका सदर्न मैग्नेटिक पोल है, मैग्नेटिक पोल। तो जियोग्राफिकल पोल और मैग्नेटिक पोल वो एक ही जगह पे नहीं होते हैं। ये हमारा जियोग्राफिकल पोल है, ये आपका यहाँ पे सदर्न मैग्नेटिक पोल है। और जो नॉर्थ मैग्नेटिक पोल है वो कनाडा के आसपास है, कनाडा और आर्कटिक के बीच में है कहीं, ठीक है। तो ये भी आपको ध्यान रखना है, अलग अलग होते हैं। चलिए दूसरी जो हम यहाँ पे न्यूज़ करने वाले हैं वो है अफ्रीका से रिलेटेड। एक तो आपको अफ्रीका का मैप वैसे ही पता होना चाहिए, सहारा डेजर्ट कहाँ पे है, है ना, क्योंकि थोड़े टाइम पहले हम लोगों ने जो यहाँ पे एक वो किया था, है ना, गिनिया के बारे में हम लोगों ने जब इन्फॉर्मेशन लिया था, तो आपका जो प्राइम मेरिडियन है और इक्वेटर है वो यहाँ पे आपस में इंटरसेक्ट करते हैं। आपसे मैंने क्वेश्चन पूछा था कि जो आपका प्राइम मेरिडियन है वो अफ्रीका में कौन कौन सी कंट्री से पास होता है, ये आपसे मैंने क्वेश्चन पूछा था, है ना। और इक्वेटर भी कौन कौन सी कंट्री से पास होता है, तो एक दो स्टूडेंट्स ने तो आंसर दिया है कमेंट सेक्शन में, ठीक है। तो मैं एक्सपेक्ट करूंगा कि आज जो है, आज भी आप बताओगे। तो आपने बताना है कि जो प्राइम मेरिडियन है जो लंदन में ग्रीनविच से पास होता है वो अफ्रीका में कौन कौन सी कंट्री से पास होता है, ठीक है। तो ये अफ्रीका है, यहाँ पे आपका देख सकते हो ये मेडिटेरेनियन सी है। एक क्वेश्चन आपको दे, क्वेश्चन नहीं देता हूँ, बता देता हूँ कि मेडिटेरेनियन सी के साथ अफ्रीका में कौन कौन सी कंट्री टच करती हैं। और इस क्वेश्चन को आप ऐसा भी कर सकते हो कि अफ्रीका में जो नदर्न मोस्ट कंट्रीज हैं वो कौन कौन सी हैं। देखिए नदर्न मोस्ट कंट्रीज, ये यहाँ पे आपका आ गया ये मोरक्को, ये आपका आ गया Algeria, this is your Libya and this is your Egypt, this is your Egypt. और ये बीच में जो है आपका यहाँ पे आ गया आपका ये Tunisia, Tunisia, Morocco, Algeria, Tunisia, Libya और Egypt, northern most countries of Africa, ठीक है। इसको याद करने का ट्रिक आपको बता देता हूं, M A T L E, metal, Morocco, Algeria, Tunisia, Libya और इजिप्ट। याद रहेगा, इस ट्रिक को आप लिख लो कहीं पे, अदरवाइज तो आप भूल जाओगे, ठीक है। चलिए अब ये तो अफ्रीका की हम लोगों ने बात कर लिया, यहाँ पे आपका मेडागास्कर आ गया, ठीक है, और यहाँ पे यहीं से मेडागास्कर जो है करंट और मोजाम्बिक करंट और मेडागास्कर करंट भी यहीं से फ्लो करते हैं, ठीक है। चलिए ये तो चीज़ हो गई नॉर्मल। अब हम इस चीज़ को कर क्यों रहे हैं? अफ्रीका में कंट्री है, यहाँ पे आप देख सकते हो ये है Namibia, ये जो कंट्री है इट इज़ Namibia. अब Namibia और ये है आपका नामिब डेजर्ट, ये जो आप देख रहे हो ना ये नामिब डेजर्ट है, और यह है बोत्सवाना, और यहाँ पे आपका जो है ये वाला ये है कालाहारी डेजर्ट, और ये वाला है आपका Namibia, नामिब डेजर्ट, ठीक है, नामिब, और ये है कालाहारी डेजर्ट, ठीक है। अब आप सोचोगे कि सर ये तो बिल्कुल ओशियन के पास में है, फिर भी ये डेजर्ट कैसे है, है ना, बिल्कुल इतना ओशियन के पास होते हुए भी डेजर्ट कैसे बन गया? देखिए ये डेजर्ट बनता है क्योंकि यहाँ पे कोल्ड करंट फ्लो करता है, कोल्ड करंट, अघुला, अघुला कोल्ड करंट। और वर्ल्ड में जहां जहां पे भी कोल्ड करंट्स फ्लो करते हैं हर जगह पे डेजर्ट आपको मिलता है। देखिए इसीलिए मैंने शुरू में आपको ये वर्ल्ड मैप कराया था। यहाँ पे कोल्ड करंट फ्लो करता है, यहाँ पे भी कोल्ड करंट फ्लो करता है जिसे कहा जाता है पेरुवियन करंट। यह है आपका अघुला करंट, ऊपर से आपका आ गया जो है कैलिफोर्निया करंट, यहाँ से आ गया आपका कैनरी करंट्स, ठीक है, यहाँ से आपका आ गया वेस्ट ऑस्ट्रेलियन करंट। और जहाँ जहाँ पे कोल्ड करंट फ्लो करते हैं वहीं वहीं पे आपको डेजर्ट मिलते हैं। यहाँ पे अटाकामा डेजर्ट है ना, ये कैलिफोर्निया डेजर्ट, ये विक्टोरिया डेजर्ट। तो क्योंकि यहाँ पे कोल्ड करंट, अब कोल्ड करंट क्या करता है, वो पानी को ठंडा कर देता है, क्योंकि जहाँ पे जहाँ पे कोल्ड करंट होगा वहाँ पे ओशन वाटर जो है वो कोल्ड होगा, और जब ओशन वाटर कोल्ड होता है तो उसके अंदर इवेपोरेशन नहीं होती है, और जब इवेपोरेशन नहीं होती है तो क्लाउड्स नहीं बनते हैं, और क्लाउड्स नहीं बनेंगे तो रेनफॉल भी नहीं होगा, रेनफॉल नहीं होगा तो वो ड्राई लैंड होगी। सिंपल सा लॉजिक है यहाँ पे। ये ज्योग्राफी का टॉपिक है आपका वैसे तो, बट स्टिल, और यूपीएससी में एक बार ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है। क्वेश्चन कुछ इस तरह से था, why tropical hot deserts are found on the western sides of continents. I guess ये 2014 का यूपीएससी का क्वेश्चन है, ये 14 का या 15 का ही है, ठीक है, यूपीएससी मेंस का क्वेश्चन है। तो इसमें से एक रीजन ये है because of cold currents, cold ocean currents, ठीक है। और भी रीजन है बट या this is also reason. यहाँ पे एक आपकी हाई प्रेशर बेल्ट भी होती है, वो ज्योग्राफी का टॉपिक है, बट या दैट इज द थिंग। तो ये है आपका Namibia डेजर्ट। अब इसके, अब ये Namibia के बारे में मैं क्यों पढ़-, पढ़-, बता रहा हूँ आपको। देखिए Namibia में जो है मिलता है एक एनिमल, चीता, चीता, ठीक है, फास्टेस्ट कार्निवोर चीता। और एक तरफ है इंडिया इंडिया के अंदर चीता नहीं मिलता। इंडिया के अंदर चीता मिलता था बट 1947 में इंडिया में चीता एक्सटिंक्ट हो गया था, ठीक है, मतलब बिल्कुल विलुप्त हो गया था। अब 1947 में विलुप्त हो गया, लेकिन Indian government always tried to bring cheetah from Africa. तो दुनिया में जो है चीते की दो वैरायटी मिलती हैं। एक वैरायटी मिलती है आपकी ईरान में। तो वैसे तो चीते की दो वैरायटी होती हैं, एक होता है अफ्रीकन चीता, एक होता है एशियाटिक चीता। इंडिया में जो पाया जाता था दैट वाज एशियाटिक चीता। आज के टाइम पे दुनिया में सिर्फ एक ही कंट्री में एशियाटिक चीता मिलता है, वो है ईरान। तो इंडियन जो पॉलिटिशियंस थे, इंडियन जो एक्सपर्ट्स थे, दे कॉल्ड ईरान। उन्होंने कहा कि भैया हमें चीता दे दो, हमें चीता चाहिए। ईरान वालों ने कर दिया उसको मना। Then we approached Africa, और अफ्रीका में किसको अप्रोच किया? Namibia को अप्रोच किया। And Namibia accepted this offer. Namibia ने कहा कोई बात नहीं, ले जाओ, हमारे पास तो वैसे भी काफ़ी एक्स्ट्रा है। तो ये सारे का सारा इशू था चीता को। अब चीता को इंट्रोड्यूस करने की जो एफर्ट लिया गया था वो स्टार्ट हुआ 2009 में, जब मनमोहन सिंह की सरकार यहाँ पे थी कि हम लोग इंडिया में अफ्रीका इंट्रोड्यूस करेंगे। 1947 में एक्सटिंक्ट हो चुका है, ठीक है। और ये चलते चलते जो है 2011 में सरकार ने 50 करोड़ रुपए इसके लिए डाल भी दिया। अब इंडिया में कोई ऐसी साइट हम लोगों को आइडेंटिफाई करनी थी जहां पे चीता को इंट्रोड्यूस कर सकें। एक ऐसी साइट इंडिया में जो है वो देखी गई, कहाँ पे? मध्य प्रदेश के अंदर क्यूनो पालपुर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है कि क्यूनो पालपुर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी कौन से स्टेट में पड़ती है। अब बात की गई कि हम लोग यहाँ पे चीता लेके आएंगे। पहले यहाँ पे अब ये बात उठी कैसे? ये बात ऐसे उठी कि गुजरात में, Gujarat is the only place जहाँ पे अभी एशियाटिक लायन मिलते हैं और इनकी पॉपुलेशन काफ़ी ज़्यादा बढ़ गई है। देखिए गिर नेशनल पार्क है, गिर फॉरेस्ट नेशनल पार्क, यहाँ पे मिलता है आपको एशियाटिक लायन। अमिताभ बच्चन जिसके एडवर्टीजमेंट करते हैं, आपको पता होगा ना, एक दिन तो गुजारे गुजरात में, उस टाइप का। अब गुजरात में लायन की पॉपुलेशन हो गई ज़्यादा, सरकार ने कहा कि इनको हम कहाँ ट्रांसफ़र करेंगे? ये मध्य प्रदेश में ट्रांसफ़र करेंगे, कूनो पालपुर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी में। गुजरात ने मना कर दिया, केस चला गया सुप्रीम कोर्ट में। अब जब केस सुप्रीम कोर्ट में गया तो चीते की बात भी उठी कि लोगों ने सोचा कि चलिए सर लायन की बात तो चली रही है, चीते की बात भी कर लेते हैं। सरकार ने मना कर दिया कि नहीं, इंडिया में हम लोग चीता इंट्रोड्यूस नहीं करेंगे। That was the issue. अब क्यों नहीं करेंगे? एक्सपर्ट्स ने और सुप्रीम कोर्ट ने कई चीज़ें बोली। पहली बात तो चीता इंडिया से एक्सटिंक्ट हो चुका है, तो जब भी आप किसी और एनिमल को वहां पे लाओगे तो वहां के जो लोकल एनिमल जो पहले से रह रहे हैं उनके साथ कंपटीशन करेगा, तो उनको उनको खतरा हो जाएगा उनके सर्वाइवल को। दूसरा जो चीता है ना, चीता का जो फेवरेट फूड है वो है ब्लैक बक, जिसको सलमान खान ने मारा था, है ना। और ब्लैक बक जो है, जिसको और ब्लैक बक और चिंकारा है ना, वो एक एंटीलोप होता है, एक हिरण होता है।
अब वो इंडिया में हाईली प्रोटेक्टेड है, है ना, wild life protection act schedule one के अंदर में आता है। अभी देखो अभी तक चक्कर काट रहा है सलमान खान कोर्ट के, और वो चीता का फेवरेट फूड है, तो चीता को जब आप इंट्रोड्यूस करोगे तो उनके लिए खतरा हो जाएगा। दूसरा एक और एनिमल है जो इंडिया में हाईली प्रोटेक्टेड है, ठीक है, हाईली प्रोटेक्टेड है, जिसे कहा जाता है, देखो तो एक तो चलिए थोड़े ज़्यादा इन्फॉर्मेशन हो जाती है, थोड़ा सा थोड़ा सा धीरे धीरे करके चलते हैं, ठीक है। तो ये आपका हो गया, कहाँ गया आपका वो, ये कूनो पालपुर सेंचुरी। तो ये चिंकारा का फेवरेट फूड है, ऊपर से ब्लैक बक जिसको बोलते हैं, सलमान खान वाला वाले की मैं बात कर रहा हूँ, ठीक है। अब चीता जब यहाँ पे आ जाएगा तो इनको कंज्यूम करेगा, तो वो हमारे लिए प्रॉब्लम खड़ी हो जाएगी। एक मिनट, तो इसलिए सुप्रीम कोर्ट ने जो है मना कर दिया, इस सुप्रीम कोर्ट ने नहीं, आप नहीं कर सकते, ठीक है। सारस इज अनदर एनिमल जो इंडिया में सेंट्रल एशिया से आता है। अब सारस को भी कंज्यूम करता है, वो खा लेता है चीता। तो इन सारी चीज़ों की वजह से चीता के ऊपर बैन लगा दिया था। लेकिन अभी रिसेंटली सुप्रीम कोर्ट के बाद के पास ये दोबारा से केस गया और सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि चलिए ठीक है, आप चीते को ले आओ, क्योंकि कुछ और स्टडी की गई थोड़ा थोड़ा सा और उसको एविडेंस दिए गए कि ये ऐसे ऐसे करके चीज़ें हैं। तो इसीलिए जो है Namibia न्यूज़ में था और ये जो वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है this was also in news, तो आपको पता होना चाहिए कहाँ पे है, it is in Madhya Pradesh, ठीक है। चलिए Eastern ghats, Eastern घाट के बारे में थोड़ा सा देख लेते हैं। ये है भैया इंडिया में Eastern घाट, यहाँ पे आपको मिलते हैं Eastern घाट, ठीक है, ये Eastern घाट है, यहाँ पे आपका वेस्टर्न घाट है, ठीक है। Eastern घाट और वेस्टर्न घाट दोनों में एक तो बड़ा फर्क ये है कि जो वेस्टर्न ghats हैं they are continuous hill ranges, they are continuous, but Eastern Ghats are not continuous. Why? Because they are many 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 rivers. Mahanadi है, कृष्णा है, गोदावरी है, कावेरी है, all these rivers they cut Eastern Ghats, that is why Eastern Ghats are not continuous, but Western Ghats are continuous. Why? Because कोई भी रिवर वेस्टर्न घाट को क्रॉस नहीं करती है। Western Ghats are the perfect water divide. Water divide एक ऐसी डिवाइड होता है जिसके आर पार जो है रिवर्स क्रॉस नहीं करती हैं। अगर इस तरफ है तो इस तरफ रहेगा, इस तरफ है तो इस तरफ रहेगा। Himalaya is not a water divide, क्योंकि हिमालय के ऊपर से रिवर जो है वो ओरिजिनेट होती हैं और हिमालय को क्रॉस करते हुए इंडिया में एंटर करती हैं। तो Himalaya is not a water divide. India के अंदर जो है तीन वाटर डिवाइड हैं, एक आपका अरावली है, दूसरा आपका विंध्या सतपुड़ा रेंज है और तीसरा आपका वेस्टर्न घाट है। तो ये इंडिया में तीन वाटर डिवाइड है, ये आपको पता होना चाहिए। सो Eastern घाट, अब Eastern घाट जो है वो काफ़ी सेंसिटिव हैं, Eastern ghats काफ़ी सेंसिटिव हैं और इनको, इनकी जो बायोडाइवर्सिटी है वो लॉस हो रही है। देखिए बस इसलिए न्यूज़ में था। यूनिवर्सिटी और हैदराबाद ने, यूनिवर्सिटी ऑफ हैदराबाद ने रिसर्च किया और उसने ये पाया कि 1920 से 2015 के बीच में Eastern ghats जो हैं काफ़ी ज़्यादा डिस्ट्रॉय हो चुके हैं। Around 16% forest area Eastern Ghat का पिछले 100 साल में डिस्ट्रॉय हो चुका है। ठीक है, 8% एरिया को हम लोग एग्रीकल्चर में कन्वर्ट कर चुके हैं, 4% एरिया को हम लोग जो है ग्रासलैंड वगैरह में कन्वर्ट कर चुके हैं। ठीक है, मतलब इंडस्ट्री वगैरह हमने लोगों ने वहाँ पे लगा दी तो पेड़ काट दिए, वो सारी की सारी चीज़ें। ठीक है, तो ये चीज़ है, इसलिए Eastern ghats न्यूज़ में थे। Eastern ghats कहाँ से स्टार्ट होते हैं? ये स्टार्ट होते हैं महानदी रिवर से, और कहाँ तक जाते हैं? Vaigai river, it is also river in Tamil Nadu. इसके बीच में आपको मिलते हैं Eastern घाट। और Eastern घाट की जो हाईएस्ट पीक है वो है जिंदाघड़ा। जिंदाघड़ा जो कहाँ पे है? आंध्र प्रदेश में है जिंदाघड़ा। तो आपको ये भी पता होना चाहिए, the highest peak of Eastern Ghats. ठीक है, आप मुझे बताओगे highest peak of Western Ghats. ठीक है, कमेंट सेक्शन में आप मुझे ये बताओगे। ठीक है, चलिए थोड़ा सा और देख लेते हैं। ये डिसकंटिन्यूस होते हैं क्योंकि रिवर्स इनमें से क्रॉस करती हैं। ओडिशा के अंदर जो, अब ये Eastern घाट क्योंकि डिसकंटिन्यूस हैं इसलिए इसके अलग-अलग पार्ट को हम लोग अलग-अलग नाम से जानते हैं। कहाँ गया हमारा Eastern घाट? <clears throat> ये रहा Eastern घाट, देखिए। तो Eastern घाट क्योंकि टूटा फूटा हुआ है इसीलिए हम इसको अलग-अलग नाम से जानते हैं। जैसे यहाँ पे आ गया आपका, ये आपका आ गया नर्दन सरकार, नल्ला मल्ला, वेलकोंडा, पेलकोंडा, जावड़ी हिल्स, शेवरोय हिल्स। अब आप बोलोगे सर क्या मुझे याद करनी पड़ेंगी? बिल्कुल करनी पड़ेंगी। एग्जाम में क्वेश्चन बार-बार पूछा जाता है यहाँ से। हिल्स ऑफ Eastern घाट कम से कम तो चार पाँच इंपॉर्टेंट है, वो तो आपको करना ही है। नदन सरकार करोगे आप, नल्लाकोंडा करोगे, वेलकोंडा करोगे, पलकोंडा करोगे, जावड़ी करोगे, शेवरोय करोगे, और इसको आपने नॉर्थ टू साउथ डायरेक्शन में याद करना है। एग्जाम में पूछेगा वो आपसे कि इन हिल्स को नॉर्थ टू साउथ अरेंज करो, पूछेगा आपसे which which of the following is the exact arrangement from north to south, फिर वो आपको अरेंजमेंट देगा। डेफिनेटली आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है 110%। अब यहाँ पे एक चीज़ देखिए आप थोड़ा सा, अब यह है आपका इधर से वेस्टर्न घाट, ठीक है, यहाँ से आपका आ गया Eastern घाट। वेस्टर्न घाट और Eastern घाट कहाँ पे मिलते हैं? ये मिलते हैं नीलगिरी हिल्स। तो Nilgiri hills is the meeting point of Western Ghat and Eastern Ghat, ठीक है, नीलगिरी हिल्स। और नीलगिरी हिल्स से नीचे जितनी भी माउंटेन्स पाई जाती हैं इसको बोला जाता है सदर्न हिल कॉम्प्लेक्स।
सदर्न हिल कॉम्प्लेक्स, ठीक है। सदर्न हिल कॉम्प्लेक्स के अंदर कौन कौन सी हिल्स आती हैं वो भी देख लेते हैं। यहाँ पे आपकी आती हैं, देखो सदर्न हिल कॉम्प्लेक्स में अन्नामुड़ी, तो ये तो पीक हो गया, एक मिनट कहाँ जा रहा है, ठीक है। Annamalai hills, cardamom hills, cardamom hills, ठीक है। तो ये आपकी जो हिल्स आती हैं वो आपकी आती हैं किसके अंदर, सदर्न हिल कॉम्प्लेक्स के अंदर। दो पीक देख लेते हैं यहाँ पे, एक पीक ये रहा डोडा बेटा, ये देखिए यहाँ पे, ठीक है। एक हिल ये रहा यहाँ पे अन्नामलाई, ये हिल्स है अन्नामलाई, और यहाँ पे जो पीक है ये है अन्नाईमुड़ी। अन्नाईमुड़ी की जो हाइट है वो कितनी है, 2695। डोडा बेटा की जो हाइट है 2637। Doddabetta is the highest peak of Western Ghats, ठीक है, वेस्टर्न घाट्स और आप नीलगिरी हिल्स कह सकते हो, ठीक है। Doddabetta is the highest peak of Nilgiri hills. Annamalai is highest peak of southern India, मतलब अन्नामलाई हिल्स के अंदर जो अन्नाईमुड़ी पीक है आपका, this is the highest peak of southern India. Doddabetta is the second highest peak, second highest peak, ठीक है। तो थोड़ी थोड़ी इन्फॉर्मेशन आपको इन घाट के बारे में पता होना चाहिए। जब भी हम ज्योग्राफी में जब हम लोग प्रॉपरली मैप वर्क करेंगे कंप्लीटली, तो उसमें एक एक चीज़ की आपको जो है वो जो मैं आपको ज़्यादा डिटेल में दूँगा, क्योंकि आज का टॉपिक क्या था आपका, Eastern ghats. ईस्टर्न घाट जो है वो डिसकंटिन्यूस है क्योंकि रिवर्स यहाँ से फ्लो करती हैं, ठीक है। तो अलग अलग ये टूटा हुआ है अलग अलग छोटी छोटी हिल्स में, ठीक है। नदन सरकार, नलकोंडा, पलकोंडा, वेलकोंडा, सेवरोई, जावड़ी हिल्स, ठीक है। तो ये था आपका। चलिए अभी आपको थोड़ा सा मिडिल ईस्ट की सैर कराता हूँ, वो जैसा कि हमेशा ही कराता हूँ मिडिल ईस्ट की सैर में, ठीक है। मिडिल ईस्ट का थोड़ा मैप आप देख लो, <clears throat> थोड़ा सा मैप आप देख लीजिए। देखो ये है यूएई, ये है आपका यूएई, ठीक है, और ये है आपका कतार, कतार यूएई, यहीं पे आपका है दुबई, ठीक है, ये आपका है यहाँ पे दुबई। यूएई के अंदर जो है तेल बहुत होता है लेकिन गैस नहीं होती है। वो गैस कहाँ से मंगाता है? कतार से मंगाता है। कतार इस दुनिया का, Qatar is the largest producer of natural gas, largest producer of natural gas. और यहाँ पे जो है ये पाइपलाइन है, जिस पाइप का नाम का नाम है डोल्फिन पाइपलाइन, डोल्फिन पाइपलाइन। तो एग्जाम में पूछ सकते हैं आपको को, Dolphin pipeline is between Qatar and UAE. अब यूएई और कतार जो है ये आपस में दोस्त नहीं है, they are not friends.
ठीक है, तो झगड़ा इनके बीच में चलता रहता है। एनीवेज, अभी थोड़े टाइम पहले क्या हुआ था, सऊदी अरेबिया ने और यूएई ने और ने मिलके जो है वो और कुवैत ने मिलके कतार को बैन कर दिया था, क्योंकि उन्होंने बोला था कि कतार जो है कुछ टेररिस्ट की हेल्प कर रहा है। ठीक है, तो वो सारी की सारी जो है इंटरनेशनल न्यूज़ हैं, उसमें हम लोग नहीं जाएंगे। तो बात यह है कि यूएई सॉरी <coughs> और कतार के बीच में रिलेशन अच्छे नहीं हैं। ठीक है, तो यूएई ने क्या किया, अपने कंट्री की दो लोकल कंपनीज को कॉन्ट्रैक्ट दिया और उनको कहा कि देखो हम कतार के ऊपर बहुत ज़्यादा दिनों तक तो डिपेंडेंट नहीं रह सकते, तो let's explore natural gas in UAE itself. तो पिछले कई साल से जो है वो कंपनीज लगी हुई थी और फाइनली उन्होंने यूएई के अंदर नेचुरल गैस के बहुत बड़े रिजर्व को फाइंड आउट किया, 80 ट्रिलियन क्यूबिक फीट, 80 ट्रिलियन, और ये दुनिया का फोर्थ लार्जेस्ट गैस फील्ड है अगर ये आंकड़े सही हैं तो। और वो जो जगह का नाम है, गैस फील्ड का नाम है, उसका नाम है Jebel Ali gas field. So it was in news, this place was in very much in news. ठीक है, वेरी मच इन न्यूज, तो आपको ये पता होना चाहिए Jebel Ali Gas field. और वो कहाँ पे है भैया, वो यहीं पे है, ये देखो ये रहा, ये आपका दुबई वाला एरिया है। तो ये देखो आइलैंड वगैरह आपने देखे भी होंगे कई बार टीवी वगैरह में, है ना, ये आर्टिफिशियल आइलैंड बना रखे हैं, आर्टिफिशियल आइलैंड। ठीक है, ये देखो इसे कहा जाता है पाम आइलैंड्स। ठीक है, ये आर्टिफिशियल हैं और बहुत अमीर लोग यहाँ पे रहते हैं, छोटे मोटे लोग नहीं रहेंगे। ठीक है, और इसी के बगल में यहाँ पे जो है छोटे छोटे से आइलैंड हैं, आर्टिफिशियल आइलैंड है, जिसे कहा जाता है वर्ल्ड आइलैंड। ठीक है, इतना ज़्यादा हम लोग न्यूज़ खैर उसमें नहीं जाएंगे। तो ये जो आप जगह देख रहे हो ये है आपका Jebel Ali Gas field, जहाँ पे हमने उस उन्होंने अभी गैस को एक्सप्लोर किया है। जेबेल अली कौन सी कंट्री में है, यूएई में। एनीवेज, तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि ये जो मैप है वो आपको क्या दिखा रहा है, क्या दिखा रहा है, वो ये दिखा रहा है कि कहाँ कहाँ पे इस दुनिया में गैस फील्ड हैं, गैस फील्ड हैं। ठीक है, देखो खैर इतना हमें जाने की ज़रूरत नहीं है, बट या थोड़ा सा आप जो है मैप वगैरह के थ्रू देख सकते हो। जो ये कंट्री है देखो, जिसके ऊपर ये डार्क ग्रे कलर का है, ये वाली रशिया, यहाँ से आपका हो गया ईरान, ठीक है, ये आपका हो गया यहाँ पे कतर, है ना, ये यहाँ का, ये आपका यहाँ पे कतर हो गया, ईरान हो गया, आपका रशिया हो गया, और आपका ये अमेरिका और कनाडा हो गया। ठीक है, these are the largest natural gas producing country in the world, जहाँ पे बहुत ज़्यादा नेचुरल गैस पाई जाती है। ठीक है, तो कतार में सबसे ज़्यादा होती है, so that is the case. चलिए थोड़ा सा और आगे अगली न्यूज़ पे चलते हैं। ये वर्ल्ड मैप है और ये जो आप ग्रीन कलर की लाइनें देख रहे हो ये क्या है, ये ट्रेड रूट्स हैं। इस दुनिया में 90% जो ट्रेड है वो ओशंस के थ्रू होती है और सीज के थ्रू होती है। 90%, क्योंकि सस्ता पड़ता है। अब प्लेन से जाना और बस और ट्रेन, ट्रेन से जाना बहुत महंगा पड़ता है। तो 90% ट्रेड से वहाँ से होती है और इसकी वजह से पूरी दुनिया आपस में कनेक्टेड है। जैसे कोई एक आईफोन अगर आपको मंगाना है तो एक आईफोन कम से कम आईफोन को बनाने के लिए जो है 100 से ज़्यादा कंट्री से सामान आता है थोड़ा थोड़ा, और वो फाइनली सामान जो है कहाँ पे असेंबल होता है, चाइना के अंदर असेंबल होता है। चाइना में असेंबल होने के बाद वो सारी कंट्रीज़ में जाता है, पूरे वर्ल्ड में जाता है अलग अलग रूट से। तो ये दुनिया के जो हैं कुछ ट्रेड रूट्स हैं, बहुत इंपॉर्टेंट ट्रेड रूट्स हैं। अभी देखिए आप यहाँ पे देख सकते हो, ये है आपका रेड सी, ठीक है। तो यहाँ से तेल जाता है, इधर चला जाएगा, ऑयल इधर चला जाएगा, ठीक है। यहाँ से आप देख सकते हो, है ना, ये पर्शियन गल्फ है, पर्शियन गल्फ से जाएगा। यहाँ पे आप देख सकते हो ये आपका स्वेज कनाल है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। यहाँ पे आपको देख सकते हो ये है Malacca, Strait of Malacca, very very important. तो दुनिया में कुछ ऐसी जगह हैं जो बहुत सेंसिटिव हैं, बहुत सेंसिटिव है, इन्हें चोक पॉइंट कहा जाता है। चोक पॉइंट बहुत सेंसिटिव होती हैं। और देखो कौन कौन सी जगह हैं वो सेंसिटिव जो हैं, जैसे ये Strait of Malacca very sensitive है ना, ये बाब अल मंदेब है very sensitive, Suez Canal very, Turkish Strait, Danish Strait, Panama Canal, ठीक है, Cape Of Good Hope. तो ये थोड़ी सी आपको इनकी लोकेशन पता होनी चाहिए कि बाल बाबा मंदेब कहाँ पे है, स्ट्रेट ऑफ होर्मुज कहाँ पे है, टर्किश स्ट्रेट, वो सारी सारी चीज़ें आपको थोड़ा थोड़ा सा पता होना चाहिए। अब ये मैं आपको बता क्यों रहा हूँ, उसके पीछे रीज़न क्या है। देखिए बताने के पीछे ये रीज़न है कि आपको पता है कि स्वेज कनाल जो है अभी ब्लॉक थी, एवर गिवन जो शिप था वो यहाँ पे फंस गया था। तो जब यहाँ पे ब्लॉक हो गया तो इंडिया ने क्या डिसाइड किया कि अब हम लोग जो हैं Cape Of Good Hope से ट्रेड करेंगे, ऐसे घूम के आएंगे, क्योंकि वो तो ब्लॉक हो गया, तो कहीं ना कहीं से तो तेल चाहिए ना। अब इंडिया तो भैया क्रूड ऑयल प्रोड्यूस करता नहीं है, बहुत कम प्रोड्यूस करता है, तो कैसे काम चलेगा। तो इंडिया ने कहा कि हम लोग अल्टरनेटिव रूट से आएंगे। कहाँ से आएंगे? Cape Of Good Hope से आएंगे, क्योंकि 200 बिलियन डॉलर का ट्रेड जो है इंडिया का यूरोप के साथ होता है और उसमें से ये 90% जो है स्वेज कनाल के थ्रू होता है। तो इंडिया ने कहा कि अभी हम स्वेज कनाल को छोड़ के एक अल्टरनेट रूट लेंगे, बाईपास से आएंगे Cape of Good Hope. That is why Cape of Good Hope was in news, ठीक है। अब ये रहा देखो आपका Cape of Good Hope, South Africa में पड़ता है। लोगों को ऐसा लगता है कि Cape of Good Good Hope is the southern most point of Africa, but ऐसा नहीं है। अफ्रीका का सदर्न मोस्ट पॉइंट कौन सा है? Cape Agulhas. This is the southern most point. Cape of Good Hope is not the southern most point, आपको ये पता होना चाहिए, ठीक है। So that was it was in news, ठीक है। तो आज के लिए यही चार पांच प्लेसेस करेंगे, लेकिन आपके लिए कुछ क्वेश्चंस मैं यहाँ पे लेके आया हूँ जो आपने कमेंट सेक्शन में आंसर देना है। Which of the largest glacier of Himalaya, ठीक है, गंगोत्री सियाचिन, ऑप्शन आप देख सकते हो। Which is the southern most point of India, ये भी आपको पता होना चाहिए। Southern most point of Africa is Cape of Agulhas.
Which is the highest peak of Western Ghats, ये आपको बताना है। अन्नामलाई हिल्स, डोडा बेटा, महेंद्रगिरी और, और Jindhagada. Seshachalam biosphere reserve is situated in which state? Karnataka, Andhra, Telangana, Tamil Nadu. ठीक है, तो आप ये आंसर मुझे कमेंट सेक्शन में बताओगे। ठीक है, तो आज के लिए इतना ही। ठीक है, देखिए थोड़ा सा वीडियो लंबा होता है क्योंकि भैया शॉर्टकट किसी चीज़ का नहीं है। ठीक है, अगर आपको समझते हो ना पाँच सात मिनट के अंदर ही पूरे हो जाएगा, और जिस एग्जाम के लिए आप प्रिपरेशन कर रहे हो ना यूपीएससी के लिए, तो इसके लिए तो बिल्कुल भी कोई शॉर्टकट नहीं है। टाइम दो, टाइम इन्वेस्ट करो, ठीक है, नोट्स लेके अपना जो है नोटबुक लेके बैठो, उसमें पॉइंट चीज़ों को नोट डाउन करो, सिर्फ सुनो मत। इट्स नॉट लाइक अ सत्संग के आपके सुने और चले गए, वो बिल्कुल ही रिटेन नहीं कर पाओगे आप। अलग से कॉपी लगाओ places in news का, क्योंकि पिछले डेढ़ दो साल का places in news आपका एकदम अच्छे से कवर हो जाएगा और Prelims में इस तरह के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। और सिर्फ यूपीएससी ही नहीं, अगर आप दूसरे कोई और एग्जाम्स की प्रिपरेशन कर रहे हो तो वहाँ पे भी ये क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, current affairs में भी पूछे जाते हैं, ज्योग्राफी वाला पोर्शन भी आपका कवर हो रहा है। ठीक है, तो टाइम तो थोड़ा लग सकता है, कोई ऐसी कोई बात नहीं है। आप इस वीडियो को जो है वन पॉइंट टू थोड़ी स्पीड बढ़ा के देख सकते हो, है ना, वन पॉइंट फाइव स्पीड पे देख सकते हो, वन पॉइंट टू फाइव स्पीड पे देख सकते हो, वो आपके हाथ में है। लेकिन अगर आप समझोगे कि सर मैं प्लेसेस को बहुत एकदम दो दो मिनट में करवा दूंगा, तो वो उस तरह की फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन देने का कोई फ़ायदा है नहीं, क्योंकि आप ना तो उसको आप रिटेन कर पाओगे, आपका टाइम भी वेस्ट होगा। और वैसे किसी चीज़ का शॉर्टकट नहीं है, सक्सेस का तो बिल्कुल भी नहीं है। There is no shortcut, you need to invest your time. अगर कोई आपको बोलता है कि आप छः महीने में प्रिपरेशन करके जो IAS बन जाओगे, तो आपसे झूठ बोल रहा है, आपका पागल बना रहा है। ठीक है, तो थोड़ा सा टाइम तो आपको यहाँ पे देना पड़ेगा। और जो भी मैं क्वेश्चंस पूछता हूँ, आई एक्सपेक्ट कि आप उसको पार्टिसिपेट भी किया करो, तभी तो चीज़ें होंगी ना। थोड़ा सा अपना मैप देखना शुरू करो, थोड़ा सा एटलस में देखो कि कहाँ पे क्या क्या चीज़ें हैं, और नहीं कम से कम अपने मोबाइल में गूगल मैप का यूज़ कर लिया करो, गूगल मैप में चीज़ों को देख लिया करो कहाँ कौन कौन सी चीज़ें हैं। थोड़ा थोड़ा शुरू में बोरिंग लग सकता है, but ultimately it will be very interesting for you. ठीक है, तो आज के लिए इतना ही। Thank you very much and all the best. मिलते हैं कल दूसरी वीडियो में।